क्या कह रहे हो, जंगल में चुड़ैल है? ये कैसे हो सकता है? हमने तो कभी देखी नहीं। तुम्हें पक्का यकीन है वो चुड़ैल ही थी? तुमने किसी और को देखा होगा। अरे हमारा तो रोज आना जाना लगा रहता है, हमने तो कुछ नहीं देखा, तुमने कैसे देख ली जंगल में चुड़ैल? तुम्हें कोई बहम हुआ होगा। तुम इस पे अपना इतना देहन मत लगाओ, तुम अपना काम करो, ये किसी से कहना मत कि तुमने चुड़ैल देखी है।
अरे प्रिया, सच में मैंने चुड़ैल देखी है, अब मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं, तुमको तो मेरी कोई बात पर यकीन नहीं होता। अरे भाई रामू, तुम्हें पता है आज शहर से आते वक्त मैंने जंगल में चुड़ैल देखी है। मैंने सोचा तुम्हें बता दूं, मैं तो डर गया था यार। अरे चाचा, मैंने भी देखी है, मगर मैं किसी को अगर बताता हूं तो वो यकीन नहीं कर रहा है, बताओ मैं क्या करूं। मैंने प्रिया को भी बताया था, वो भी मेरा यकीन नहीं कर रही है। मेरी मानो रामू, एक बार अपने छोटे भाई रमेश से इस बारे में बात करके देख लो, या एक बार और प्रिया से बात करके देख लो, क्या पता तुम्हारी बात पर उसको यकीन आ जाए। मेरी मानो तो पहले तुम प्रिया से बात कर लो, फिर रमेश से बात करना। मैं अभी प्रिया के पास जाता हूँ, दोबारा उसको समझाने की कोशिश करता हूँ। अरे प्रिया, तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रही हो? अब तो धर्मेंद्र चाचा ने शहर से आते वक्त जंगल में चुड़ैल देखी है और उन्हीं ने मुझसे कहा है दोबारा तुमसे बात करने के लिए और अपने छोटे भाई रमेश से बात करने के लिए। अब तो यकीन आया मेरी बात पर तुम्हें, मैंने कहा था ना जंगल में चुड़ैल है। अरे रमेश भाई, तुम्हें कुछ पता है, जंगल में मैंने चुड़ैल देखी है और धर्मेंद्र चाचा ने शहर से आते वक्त जंगल में चुड़ैल देखी है और मैंने तुम्हारी भाभी प्रिया को भी बताया, उसको तो यकीन नहीं आया। अब तुम मेरी बात पर यकीन करोगे या नहीं? धर्मेंद्र चाचा ने कहा था तुमसे बात करने के लिए, कोई मेरी बात पर यकीन नहीं कर रहा है, मैं क्या करूं?
क्या बात कर रहे हो रामू भाई, जंगल में चुड़ैल ये कैसे हो सकता है? तुमने और धर्मेंद्र चाचा ने कुछ और देख लिया होगा, और तुम ये बात गांव में किसी से मत कहना वरना लोग डर जाएंगे और कोई जंगल की तरफ नहीं जाएगा। मेरी ये बात ध्यान से समझो।
प्रिया जरा बैठो तो मैं जंगल में चुड़ैल को मारने जा रहा हूँ, आज तो मैं उससे खत्म कराऊंगा।
क्या अभी तक तुम्हारे मन से यह बात गई नहीं है कि चुड़ैल है? अरे बाबा तुम्हारी मर्जी, जो चाहे करो।
आज मैं तुझे खत्म कर दूंगा जंगल की चुड़ैल, तूने मेरा जीना हराम कर डाला है। आज तू नहीं बचेगी, तुझको मारकर गांव वालों को दिखाऊंगा। देखो मैंने चुड़ैल को मार डाला, अब तू बच के दिखा।
तुम्हें मुझे मारकर क्या मिलेगा? देखो मैं किसी को नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी, तुम मुझे मत मारो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? ये मेरा घर है, मुझे यहाँ रहने दो। मुझे मेरे घर से बेघर मत करो वरना मैं सबको बर्बाद कर दूंगी, इसलिए मुझे यहाँ रहने दो, मैं तुम्हें कुछ नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी, तुम यहाँ से चले जाओ।
सुनो प्रिया, तुम ठीक कहती थी, ये मैं चुड़ैल को मारने गया था तो चुड़ैल ने मुझसे कहा था कि मुझे मत मारो, मैं किसी को नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी।